हेलो फ्रेंट स्वागत है आपका आज के वीडियो में इस वक्त में उदेपूर में हूँ और आज हम एक्सप्लोर करेंगे उदेपूर को काफी अच्छे से देखेंगे हम उदेपूर में क्या-क्या गूमने के लिए है और क्या-क्या यहां पर प्रसीद जगा है यहां की एक्सप्लोर करेंगे हम आज और फिलाल इस वक्त में गंगोर घाट पर हो और यह उदेपूर के सेंटर में पढ़ता है बिल्कुल यह मुख्य द्वार है प्रवेस द्वार यह गंगोर घाट का और गेट भी काफी बढ़िया है सुन्दर है और यह देखो यह पूरा घाट गंगोर घाट मैंने आपको बताया काफी अच्छी जगा है और इसके ठीक पास में यहां पर इस गेट के पास में है बागोर की अवेली यह बागोर की अवेली है और यहां पर म्यूजियम है और यह है टिकेट विंडो इसका यहां से टिकेट मिल जाता है और टिकेट का प् तuli यहां का एंट्रेंस है ठो आप काफी सुन्दर एंट्रेंस है तो इस मुख्य गेट से हम अंदर आया हैं और यहाँ पर है यहीं साही कह था तो यहां पर यह सारे स्टैथ वाइस फ्ञान बता हुए पहले जो लिश्ःट थे उनके क्या फ्लेग होते थे वो यहाँ पर बताय हुए है और उसी के साथ में यहाँ पर यह सारी स्टेच्यू है अलग-अलग राजाओ की सारे प्रतिक्षी ने लगे हुए है स्टेट वाइस तो यह साही गाता था जो मैंने आपको बताया काफी अच्छी जगा थी और अभी यहाँ से संग्राली की तरफ बढ़ते हैं तो हम उपर की तरफ जा रहे हैं यह जरोखा बना हुआ है देखो आप काफी सुन्दर है क्या नजरा आ देखो आप सांदार इससे पहले मैंने आपको वहाँ से बताया था यह गंगोर घाट है वहाँ से मैंने आपको यह विल्डिंग बतायी थी देखो आप कितना सुन्दर दिख रहा है बहुत सुन्दर बहुत ही सुन्दर नजा रहा था सेकंड फ्लोर है यह बागोर की अवेली मुजियम का तो वह जरोखा है मैंने आपको दिखाया था वहाँ से मैं आ गया हूँ इस तरफ और यहाँ पर यह है संग्राले तो जैसे हम अंदर आते हैं सबसे पहले यहाँ पर एक लिंग जी की तस्वीर है फोटो है यह रानी की चौपड है इसके अंदर चलते हैं सारा पुराना सामान है यह पितल का यह एक बैठक है यहाँ पर जरी और गोल्ड से बने सितारों की पोशा के हैं यहाँ पर फुरानी जो रानी माहारानी यूज़ करती थी पहनती थी इसे यहाँ पर यह नानगार है नाने के जो बर्टन होते थे वो ए सारे जिसमें पानी रखा जाँ वागा यह देखो यह और पोत्रेट से बताया हुआ है यह है मनुरंजन कक्ष यहाँ पर यह चोपड है बड़ी सी लकड़ी की संगीत पेटी है यह और यह सांप सेड़ी है पुरानी अभी हम जो ताश खेलते हैं वो अलग थी और यह ताश देखो कैसी थी पहले तो यह सारा मनुरंजन का सामान है यहाँ पर मैंने आपको बताया खाफी सुन्दर सुन्दर है और यह बैठक है और यहाँ पर यह है गणगोर कक्ष राजस्तान में फैमस है गणगोर तो यह इस तरह से गणगोर तैयार होती थे देखवा आप यह शेहन कक्ष है सोने का कमरा यह जो पलंग आप देख रहे हो इस पर चांदी चड़ी हुई है अभी हाला की थोड़ा काला पड़ गया है लेकिन यह पूरा चांदी चड़ा हो पलंग है इस तरह पर यहाँ पर एक संदूग रखा हुआ है लकड़ी का और यह सारे बरतन रखे हुए है पूराने यह एक जरोखा है जो कि बहुत सुन्दर है देखो आप कितना बढ़िया लग रहा है यह जो लाइटिंग आ रही है बाहर से उसके बाद यह जो रेड कलर है कुछ अलग ही दिखता है तो काफी बढ़िया है बागवर की हवेली मेजियम मैंने सोचा नहीं था इतना बढ़िया होगा बहुत अच्छा मेजियम है यह सब कुछ काफी अच्छे से रखा हुआ है तो नीचे आ गए है हम देखो आप और यह पगड़ी संग्रा है यह देखो आप बहुत सारी पगड़िया है अलगलग टाइप की और सबके अलगलग नाम है अलगलग तरीके से बंदी हुई है देखो आप तो पगड़ी का साइच देखो आप इतनी बड़ी पगड़ी है तो पगड़ी सेक्षन से बार आ गए है और यहाँ पर यह देखो सितार है मेरे क्याल से पका नहीं पता लेकिन लगबग सितार ही दिख रही है तो यह सितार है वादी यंत्र लिखा हुआ देखो तो यहाँ पर यह सारे गाने बजाने के वाती यंत्र रखे हुए हैं टोलक, टोलकी वगएरा काफी पुराने पुराने वाती यंत्र रखे हुए हैं यहाँ पर यह तंबूरा है और इस तरप में यह सारंगी है शाम को यहाँ पर काफी उचञा है मुखी एंट्रेंस है यह जग्दिष मंदिर का यहां से अंदर हैं meant करके यह मुखी गेच het मंदिर मैंने आपको बताया सामने यहां पर की मंदिर बना हुआ है और इसके इस तृफ से जब हम आगे आते हैं तो यह पर यह जग्दिष मंदिर मुंदिर में चबते है नमस्कार बंडी जी योगे जी महाराज जग्दिश मंदीर के मुख्य पूजारी है जैसी कृष्णा यह जग्दिश मंदीर जो है 16th century का बना हुआ मंदीर महाराना जगत सिंग जी थे उस जमाने में उन्होंने इस मंदीर को बनवाया था मारणा जगक फिंग जी जो थे ना वो पूरी के जागनाझसवामी जो है ना वहां के भक्त थे उलडा तो एक समय में जब वहां घया न तो बहुत थे ऑजह सभंगे लिए न वा आर थंग वे से जैक्वें बंढ़ में पीर बंड़ दीन के लिए अनृत नो जातेए उश्य न अब उनका यह नियम था कि जब तक ठाकुर्जी के दर्सन होए वह जावें तो दर्सन होए तो बोजन करें अब वह एक दिन दो दिन तीन दिन वह बेठे रहे चार रात्री हुई भगवान स्वयम जो है एक पांच वर्स के वालक के रूप में जो है मंदीर में विचरन करते ह लोगवान ब्लाइब लुका यह एक वी आदमी बुका नहीं सोता रहा है तो यह चार दिन से भूका तो इसी बालक ने जो है वह बगवान विष्णों का सवरूप हुआ संक चक्र गदापत्मदारी विष्णों के स्वरूप में जो है उस राजा जगत सिंग को दर्सन हो ग ले फ्रहाच और भर राजा है यहां दूर देख है उसने हमें स्क्वीट को समवर यहां तो trust घंलने तो वह ब्रहामनों से जाके मिला और फिर उन्होंने कुछ अनुष्ठा ने सा किया जिससे उसको जो है धरती से जो है धन्प्राप्त हुआ उससे यह मंदिर उस राजाने बनाया फिर यह वापस मंदिर बनने के बाद में महाराना जगत सिंग जी जो है पूरी जगनात और जैसे शरूप में आपने मेरे को दर्सन दिये वेसा शरूप चाहिए तो बगवान जग्रीश ने वहां से अड्रेस बताया के तेरे महां पर तेरे राज्य में एक जंगल है वीड़ावल नाम का उस जंगल में जाना एक वर्ट वर्क्स का पेड़ाएगा उसके नीचे जाएगा कोई दिकत नहीं ऐसा है कि तुब वह स्वरूप लिया और फिर ऐसा करना के चार सोने के कड़े तू बना के यह लाना जगनात पूरी यह लाना और यह बेट कर देना जब तू प्रतिष्ट हो जाएगी मूर्ती की तो तू पर्दा कर देना और पांच बजन गाना बगवान के और पांच बजन हो जाए नगल अगर यह ले जो है सोने के कंगन इसके दर्सन वहां हात में हो जाया तो तू यह मान लेना कमया फिर उसने जो है वह कंगन बना के गया और वहां कंगन जो है स्वरूब के दारण में तो उससे राजा यह मान गया कहां को मेरे रज्ज में ठाकुर्जी बदा रहे आठाकुर्जी की बड़ी क्रपा है और हजरों लोग और हजरों यात्री जो है यह भगवान के दर्शन लेने और आसिरवाद प्राप्त कर रहे इंटरनेशन मंदिर में मंदिर के दर्शन आपको अच्छे से करवाए मैंने अभी चलते हैं यहां से आगे अगले डेस्टिनेशन के लिए अगले स्टॉप के लिए तो यहां पर काफी सारी बाइक रेंटल की दुकाने है तो मैंने यहां से बाइक रेंट पर लिए एक्टिवा लिए और एक्टिवा का जो रेट है वो 300 रुपे है और डे का यह है हाती पॉल इसको कहते हैं हाती पॉल तो इस तरह से यहाँ पर हाती पॉल इसके लावा चांद पॉल सूरज पॉल बहुत सारी पॉल है जहां से पहले सहर में एंट्री हुआ करती थी अगे बढ़ रहा था लेकिन काफी भूक लग रही है लगपक एक बच गया है थोड़ा सा नास्ता करते हैं और उदेपूर का फेमोस नास्ता करेंगे राजस्तन का फेमोस नास्ता करेंगे तो कचोरी फेमोस है यहां की और यह जगा है जैस मिश्टान बंडार सर कबसे और यहां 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 प्याज की कचोरी लिए मैंने 30 रूपीज की प्लेट है और अगर आपको चाहिए दो लेकिन मैं सिर्प कर रहा हुँ हो चाकड़ी भी मिलती है एक दम सपाइसी है मदा आगया मुख खुल गया बूरा बहुत अची कचोरी है इसको बोलते तगारी राजस्थानी में तो यह पूरी खाली होती है और फांच-दस मिनिट में इतनी कचोरी बिक्ती है यहां पर तो काफी फेमस है यह जे-एम-बी कचोरी में तो प्याज की कचोरी खाई बड़ा मज़ा आ गया मेरे से रहा नहीं गया तो मैं अंदर जा रहा हूं इनकी मीटाई की दुकान में देखते हैं क्या वेराइटी आपको भी दिखाते हैं फिर आके बढ़ते हैं तो यह मनीज जी है यहां के ओनर है यह हमें कुछ बता रहे हैं यह हमारा राजस्तानी ट्रडिशनल आइटम होता है गेवर बारा मैने चलता है यहां पर मलाई गेवर ही है मलाई गेवर जी और बाकी जो अगर आप देखें तो यह विंटर स्पेशलिटीज है उडदा लड़ू पिन्नी जिसको बोलते हैं और हरी चने की कतली लीलवा कतल और यह संगब बर्फी है यह हमारा सिगनेचर स्वीट है काजू गुलकन पिस्ते का क्यूंकि गेवर के बारे हम सबसे ज्यादा सुना मैने राजस्थान में तो सबसे पहले गेवर टेस्ट करते हैं मलाई गेवर मलाई काफी ज्यादा हाथों में लग रही है गुरवन काने में एक दम सॉप जाएगा अच्छा कि देशी घी में ट्रैफूट के साथ जेएंबी करके दुकान यह और काफी पुरानी दुकाने 1963 से लगबख और चेतक सर्कल के पास में वैसे में मिठाई घाता नहीं हो लेकिन मैंने पार्सल करवा लिया है थोड़ा कुछ और दो पसाने में टाइम लगेगा और अभी लगबख दो बच्चों के हैं कि अ कि अ कि अ कि अ कि अ कि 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 तो यह बोड़ लगा हुआ देखाप सजजनगर बायोजिकल पार्क बायोजिकल पार्क और जू भी है यह और आगे अंदर फोड़ है तो यहां से अंदर जाना है और अंदर जाने के लिए चार्ज करना पड़ेगा इंडियन सिटीजन का 110 रुपे टिकेट है और उसके अलावा अगर आप गाड़ी लेके जाते हो तो 305 और टू विलर लेके जाते हैं तो इन लोगों की भी गाड़ी यहां से जाती है जो आ आप अलावा 55 रूपे एक्टीव का चार्ज लगा जा हुआ है अनुरु का और तो यह पार्किंगर सजजन गढ़ा में उपर आ ग्या हूँ यहां पर टूविलर इस तरफ में फोर्विलर का पार्किंग ए और इस तरफ से में जाना आगे सजन गण के लिए सामने सजनगर दिखेगा आपको देखो यही है पूरा यहां से एंट्री है यह मेन गेट है तो 1883 में इसे मेवाड के महाराना सजन सिंग जी ने बनवाया था और यह पहाड़ी यह इसे बांसदरा की पहाड़ी कहते है जहां से हमने टिकेट लिया था नीचे गेट से वहां से यहां आने में लगबक 10 मिनिट का समय लगता है और मेरे ख्याल से तीन किलोमेटर के आसफास होगा यह है इस तरफ में सरजनगर फोट है और यहां पर यह एक विव पॉइंट बना हुआ है यहां से काफी अच्छा नजारा दिखता है यह नीचे का नजारा देखो यहां से ऎकी पूरा उद्यपूर दिखता है और काफी सांधर देखता है कि भी अरुब कर लेक दिख़रा है यह पटेशागर लेक है और इसके इस तरफ में पिछोला लेक है ये वाला ये वाले जो इमारत आपको दिख रही है बड़ी सी ये सिटी पैलेस है और बीच में जो आपको दिख रहा होगा वो ताज होटल है कि सामने चलते हैं वहाँ पर फोर्ट में यहां से भी नीचे का नजारा काफी बढ़िया दिखता है देखो आप इस गेट से हम अंदर आए हैं और यहां पर भी यह पैसे यहां से नीचे का नजारा दिखता है अंदर चलते है पैलेस में इस तरफ में यह जरोका टाइप में बड़ी-बड़ी पोट्रेट लगी हुए है यह महाराना पत्ते सिंग है और इस तरफ में यह महाराना सज्जन सिंग जी है जिन्होंने पोट बनाया था अब यह राजस्तान की जय विवित्ता बता रहे है यह पर यह चलता है रहता है राजस्तान में कौन से कौन से पशूर जानवर रहते है वह यह पर बताते हैं और यह पुरा होल है जो मैंने आपको बताया यहीं सामने से तो यह वह बिल्डिंग है जो मैंने आपको अंदर से दिखाई नीचे बड़ा सा होल ता जिसका कंस्ट्रक्शन चल रहा है और यह खुली जगाए उद्यपूर शहर उस तरफ था वहां पर आगे जो मैंने आपक यहां पर जाता है जरोखा है जासे नीचे का नजारा दिखता है कि यहां से भी नीचे का नजारा देखने को मिलता है लगबक तीन किलोमेटर उपर गए तब वहां पर सजनगर था जो मैंने आपको बताया अभी मैं नीचे आ गया हूँ तो यह सजनगर फोड था बाकि यहां पर एक बायोजिकल पार्क भी है सजनगर का जिसका 45 उरुपे का टिकेट है आप चाहो तो इसे देख सकते हो सजनगर को वैसे मौनसून पहले से भी कहते हैं मैंने बताया था आपको क्योंकि मौनसून में जरूर उपर जाओ बाकि आप नॉर्मल टाइम पर आओगे तो इतना आपको खास मज़ा आएगा नहीं जो मैंने आपको बताया तो अभी यहां से आगे बढ़ते हैं यह सजनगर फोड था बाकि बाइलिजिकल पार्क भी मैंने आपको बता दिया अगर आप जाना चाहो त तो सजनगर जाने से पहले जो मैंने आपको चेतक सर्कल बताया था वहां से लगबग डेड़ किलोमेटर है यह जगा सेहलियों की बाड़ी यहाँ पर टिकेट काउंटर है तो टिकेट ले लिया मैंने अंदर जाने के लिए 20 रुपे का टिकेट लगता है चलते अंदर सेहलियों की बाड़ी में लीजिए सर खंबा गणी महाराना संग्राम सिंग ने इसे बनाया था 1710 से 1734 के बीच में जो महारानिया थी रानिया थी उनके लिए बनाया गया था और इसके नाम से पता चलता है सहलियों की बाड़ी और मैं अंदर आ गया हूं देखो आप सुंदर बगीचा है इस तरफ भी बड़ा सा बगीचा है सुंदर सा और इस तरफ भी बगीचा है और इस तरफ में आपको यह फोटो वगरह मिल जाती है राजस्तानी पोसाक और यह में गेट अंदर जाने के लिए इसमें यहां पर कलर का काम किया गया है तो पानी बंदे यहां पर पानी भरा रहता है और चारों तरफ से पानी आता है और बीच में यहां पर यह जो मुर्ती दिखती है इसके आसपास में भी पानी होता है इस जगह का नाम था बिन बादल बरसात मैंने आपको बताया यहां पर पहले बहुत पानी हुआ करता था पूरा भरा रहता था और काफी सारे फाउंटेन चलते थे अलग अलग और यह पूरा गाडन है तो इस तरफ चलते हैं यह वह भवन है जिसमें परदर्शनी थी अंदर मैंने आपको बताई मैं पीछे की तरफ आगया हूं और यहां पर यह है कमल तलाई जितने भी आपको पौदे दिख रहे फूल दिख रहे यह कमल के पौदे हैं यह आपको जो पॉइंट दिख रहे होंगे देखो आप यह इस तो यह भी फाउंटेन बीच में जो सरकल टाइब का आपको दिख रहा है जब यहां पर फाउंटेन चालू होता है तो बहुत सुन्दर दिखता है लेकिन आज बंध है हमारा बैट लख है अबंध है तो अभी मैं आ गया हूं मोती मगरी पर यह मेन गेट है यहां का और यह टिकेट विंडो है तो टिकेट मैंने ले लिया है सो रूपए एंट्री फीश है और तीस रूपए टू विलर का चार्ज लिया इन्होंने लगबग आने जाने का डेड़ किलोमेटर के आसपास हो जा अशंच है तो यह जिएंगे तो यह मुजियम है यहां पर नीचे लेकिन पहले हम यहां की जगा में जगा वहां पर जाएंगे यह बोगए में जगा का देखो आप बड़ा सा तीरंगा है भारत-मद अब ओ contexts यम दो यहाँ से हम आये मिद नीचे से यहाँ पर पार्किंग किया हमने सामने किल कि टू एक आर फ्रींगे और यहांपर यह बड़ा सा फ्लैग है हमारा देश का जंडा लेरारा है सानil से देख ह Whole suite है देखो आप महारानव परताप का काफी सुन्दर है और बड़ा बी है और इस्टेचु की जो बारी किया है किında बारी कि हो कि इस Cinderella इसे काम किया गया व troop देखवा चोटी से चोटी चीज दिखरी आपको इनकी मोजडी की कलाकृती गोड़े के उपर जो बक्तर पैनाते वो फिर महाराना प्रताप ने जो बक्तर पैना वो तो बहुत अच्छे से यह स्टेचू बनाया गया है बहुत बारिक कारी करी है इसकी तो यह बैटल ओफ हल्दी गाटी बताया हुआ है नीचे और उपर महाराना प्रताप का इसमारक है यह उनकी मुर्ती है चेतक के साथ जो की काफी सुंदर है जहां पर चेतक ने अंतिम सांस लेती वह जगह तो यह भी काफी डिटेल सा बताय वह देखो यह चेतक है महाराना प्रताप का गोड़ा और महाराना प्रताप उसे अंतिम विदाई देते हुए तो यह महाराणा प्रताप का इसमारक था मैंने आपको बताया काफी सुंदर जगा है यह अभी यहां से हम इस तरह से नीचे जाएंगे इस तरह से और आगे हम आपर मोती महल है जब उदेपूर में कुछ भी नहीं था यहां पर पूरा जंगल था तो सबसे पहले यहां पर मो बने तो उदेपूर में जो सबसे पहला महल था वह मोती महल था अभी फिलाल इतना नहीं है थोड़ा सा कुछ पांट बचा हुआ है उसका खंडर जैसा है तो यह है मोती महल का एंट्री पॉइंट और यहां से अब अंदर चलते हैं यह देखो अभी सिर्फ खंडर रह गया हुआ यह महल है यह मंदिर है सामने और मंदीर के इस तरह में भी खंडर है फिलह बचेशिशिव महल से मिद 91 और यह जाता है और यहां से आपको जो लेक है उसका विअ दूखता है काका Aunty इस जबाड़ विव आता है कि आए कि एक यह फेज़ पॉइंट है वहां से उपर से नीचे की तरफ आए हैं और यहां से नीचे का नजारा दिखता है सांदार बिल्कुल प्यारा तो मैं आपको दिखाता हूँ देखो कितना बढ़िया नजार आए यह फतेशागर लेख है और सुन्दर लेख है देखो आप कितना बढ़िया दिख रहा है अजज़ दिख कितना नज़िया दिखागर यह यह बढ़िया अजार आए है मुझियम में ये वीर भवन कहते हैं इसे और काफी सुन्दर अंदर बताया गया है तो इसलिए मैं आया हूँ यहाँ पर स्वादीनता और स्वाविमान के रक्षक माहाना प्रताप के छत्र तले वीर युद्धा जालामान राणा पुंजा बामाशा आवं स्वप रिरित होकर आय हकीम खासूर जैसे वतन प्रेमियों के साथ हल्दी गाटी समर्ष तले की और प्रस्थान करते हुए तो यह जब मुजियम है इसे वीर भवन कहते हैं यह पूरी परदर्शनी है यहां पर इस मुजियम में और यहां पर यह देखो कुंबलगड जो है किला जो फोर्ट है उसकी प्रतिकर्थी बनी हुई है उसका मॉडल बना हुआ है इस तरह से कुछ कुंबलगड फोर्ट महसूस किल जए कि मालना प्रताप के समय के इुद्धा कितना वजन उठाकर युद्ध किया क mínimo की फیک्ट है यह बाला देखो 2.9 कि लो गा है लगबग 3 कि लो और इसके बाद यह तलवार हैं लगबग 2 कि उसके बाद में न्याल है ये लगबग ऑगशाल किया और ये तीर कमान ये 38.05 के ही ये बक्तर है औरबक्तर का वजह üllt शोला किलर देप हलान का ये等ży बटतर है तो से एलबर हल्द गाति को माति के पवित्र मीट्टी है यहाँ पर लिखा हुआ है तो यह सारे हतियार थे जो मैंने आपको बताएं जो यूज किया करते थे पहले और सबका वजन लिखा हुआ था और इस तरफ में यहाँ पर City Palace का भी बनाय हुआ है देख़ो आप तो कुछ इस तरह से है City Palace और तो यह City Palace का मॉरेल था इस तरफ में यहाँ पर हल्दी गाटी रंड शेतर बताएं है हल्दी काटी का जो रंड शेतर था वो कुछ इस तरह से था यहाँ पर चित्टोरण का जो खिला है उसके बारे में बताएं है यह मॉडल है उसका चित्टोरण की लेगा तो कुछ ऐसा दिखता है चितोड़ का गिला है तो तो मैं नीचे आ गिया हूँ भी फते सागर पर और यह यहां से बोटिंग होता है फते सागर का वैसे अभी लगबग छे सवाचे बच गया और अंदेरा होने वाला है तो मैं बोटिंग तो करूंगा नहीं वैसे इच्छा पूरी थी बोटिंग करने की और आपको दिखाने की लेकिन टाइम काफी हो गया है तो मैं आपको दिखान नहीं पाँगा अच्छे से अंधिरा हो जाएगा तो मैं आपको एक बार यहीं से व्यू दिखा देता हूँ यह फतेशागर लेक है और काफी सुन्दर लेक है देखो आप अभी संसेट हो रहा है और नजारा बेद सांदर दिख रहा है तो फतेशागर लेक का नजारा मैंने आपको बार बार से दिखा दिया बोटिंग बाकी रह गया क्योंकि अंधिरा हो गया तो करनी पाया बोटिंग भी बंद हो गया है तो बोटिंग हम कल ट्राइए करेंगे हो सकता आपको अगले वीडियों देखने को मिले सुपे मैंने पाइशे बाग ओर की अवेली के लिए कि अधिक अधिक है है कि अधिक मतलब अधिक गोड़ों कि अधिक बुच्राइओ कि वेच्छे अधिक तो अधिक गोड़ा पे बात एक है हुआ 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 से Marx कर जलिओ प्रेश्ग हुआ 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 तो मद्खेवन कहा जानन कहा ज INTERF low टजए घ्रटेश्गें हुआनी का बल्से अट्रोग वैं सेवेल कि इल्पिस हुआ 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 कि भीचैन और टीजड कि विधेफ दमाई कर दो मतर हाल कर दो कर दो कर दो जो पोल्चित को बद कि अवार कि झाव हो कि अवार तो बागोर की अवेली में जो शो होता है वो काफी जबरदस्त है मैंने आपको बताया मुझे मज़ा आ गया पता है नहीं चला है गंटा का पूरा हो गया अलाकि थोड़ा मुश्किल से अंदर एंट्री मिली थी क्योंकि सारे टिकेट सोल्ड आउट हो गये थे लेकिन फिर भ आपशे अंदर हम पाष्से छे आपको अध्रेक्सन बता है काफी शारे बड़िया अप्रोटोक और जो बचेए प्सक्राइब झाल